नमस्कार दोस्तों, तो ये Eduteria current affairs का प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच है और इससे पहले चार हमने देख लिया है। पहला प्रश्न है, किस राज्य की कैबिनेट ने राज्य में विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दी है? तो बंग, पश्चिम बंगाल राज्य की कैबिनेट ने राज्य में विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दी है। और कौन से आर्टिकल के तहत ऐसा होता है? तो आर्टिकल 269 के तहत होता है, यानी कि दो सौ उनहत्तरवां आर्टिकल के तहत विधान परिषद का निर्माण या उसकी समाप्ति की जा सकती है। नेक्स्ट, किसके द्वारा ऑक्सीजन संकट से निपटने के लिए ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सेंटर शुरू की गई है? तो भारतीय नौसेना ने ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सेंटर शुरू की है। तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, कौन भारतीय वायुसेना वायुसेना की पहली महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर बनी है? तो आश्रिता वी ओलेटी वायु भारतीय वायुसेना की पहली महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर बनी है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, 2021 में ब्रिक्स देशों के वित्त मंत्रियों तथा केंद्रीय बैंकों के गवर्नरों के सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की? तो भारत ने की है। विकल्प बी इसका आंसर है। भारत ने किस देश को गश्ती जहाज पीएस जोरास्टर सौंपी है? तो सेशल्स को पीएस जोरास्टर गश्ती जहाज को सौंप दिया गया है भारत के द्वारा। विकल्प डी इसका आंसर है। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर किस संस्था ने वोमेन विल नामक नया वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो गूगल संस्था ने वोमेन विल नामक नया वेब पोर्टल लॉन्च किया है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर। और कब मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस? आठ मार्च को। नेक्स्ट, दो फरवरी 2021 को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया गया, जिसका थीम था वेटलैंड्स एंड वाटर। तो विकल्प सी इसका सही आंसर है। अच्छा, क्वेश्चन में भी एक फैक्ट छिपा हुआ था कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? तो दो फरवरी को मनाया जाता है। और 21 मार्च को विश्व वन दिवस मनाया जाता है और 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। ये दोनों क्वेश्चन पहले के वीडियो में आ चुके हैं। और इस वर्ष का थीम क्या था दो हज़ार इक्कीस का दो फरवरी को जो मनाया गया विश्व आर्द्र भूमि दिवस, wetlands and water. Next, advantage India the story of Indian tennis पुस्तक के किसके द्वारा लिखी गई है? तो अनिंदा दत्ता ने इस पुस्तक को लिखा, जिसका नाम क्या था? Advantage India the story of Indian tennis. इसके ले, इसकी लेखिका अनिंदा दत्ता। नेक्स्ट, अच्छा एक किताब था द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, इसको किसने लिखा था? रामचंद्र गुहा ने लिखा है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला पक्षी महोत्सव कलरव किस जिले में आयोजित किया गया? तो जमुई जिले में आयोजित किया गया है बिहार का पहला यानी फर्स्ट पक्षी महोत्सव कलरव जिसका नाम है। नेक्स्ट, किस देश ने भारत से ब्रह्मोस मिसाइल सहित अन्य रक्षा उपकरणों की खरीद हेतु समझौता किया है? तो फिलीपींस ने भारत से ब्रह्मोस मिसाइल के साथ साथ अन्य रक्षा उपकरण को खरीद करने के लिए समझौता किया है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, किस देश के राष्ट्रपति को अफ्रीका का सर्वोच्च पुरस्कार इब्राहिम प्राइज से सम्मानित किया गया है? तो नाइजर के राष्ट्रपति को अफ्रीका का सबसे बड़ा जो पुरस्कार है इब्राहिम प्राइज, उससे नवाजा गया है। अच्छा, एक फैक्ट क्वेश्चन में भी था कि अफ्रीका का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है, सर्वोच्च पुरस्कार, तो इब्राहिम प्राइज।
नेक्स्ट, चीन ने किस नदी पर दुनिया के सबसे बड़े बांध परियोजना के निर्माण को मंजूरी दी है? तो यारलुंग जाम्बो नदी को मंजूरी दे दी है, मतलब यारलुंग जाम्बो नदी पर एक बांध बनेगी उसकी मंजूरी दी है। नेक्स्ट, भारत में सोलर रूफटॉप किस के लिए किस संस्था ने 100 मिलियन डॉलर के क्रेडिट गारंटी योजना बनाई है? तो विश्व बैंक ने बनाई है, विकल्प ए। नेक्स्ट, केंद्र सरकार द्वारा जारी ईज ऑफ लिविंग सूचकांक में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो बेंगलुरु को पहला स्थान प्राप्त हुआ है 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की सूची में। और कौन सा सूचकांक है ये? ईज ऑफ लिविंग सूचकांक। नेक्स्ट, सीपरी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2016 से 2020 के दौरान दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश कौन रहा? तो ये यूएसए रहा है दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश 2016 से 20 के दौरान। और ये सीपरी द्वारा रिपोर्ट जो निकाला गया है उस, उसके अनुसार ये है। अच्छा, ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है क्योंकि हर एक टेस्ट सीरीज हर जगह ये मिल रहा है। किस राज्य में केला महोत्सव आयोजन किया गया? तो उत्तर प्रदेश राज्य में केला महोत्सव आयोजन किया गया। आपके लिए प्रश्न ये है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में केला महोत्सव मनाया गया है, आप बताइएगा आंसर मतलब कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट, मार्क रूटे लगातार चौथी बार किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? तो नीदरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में लगातार चौथे बार मार्क रूटे ने शपथ ले ली है। नेक्स्ट, मार्च 2021 में किस देश द्वारा बहुराष्ट्रीय वायुसेना युद्धाभ्यास डिजर्ट फ्लैग सिक्स का आयोजन किया गया? तो यूएई यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमीरात के साथ किया गया है, मतलब यूएई के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट, पूर्वोत्तर भारत के पहले कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना किस राज्य में की गई? तो असम में पूर्वोत्तर भारत का पहला कौशल विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है, विकल्प ए। नेक्स्ट, लेवी इंस्टीट्यूट द्वारा जारी कोविड नाइन्टीन रिस्पांस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो छियासीवां स्थान दिया गया है कोविड नाइन्टीन रिस्पांस इंडेक्स में। और किसने ये जारी किया? लेवी इंस्टीट्यूट द्वारा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन हाल ही में देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी है? तो आयशा अजीज देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बन गई है। तो विकल्प बी डी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट, किस राज्य सरकार द्वारा भूमि से जुड़े विवादों को कम करने के लिए 16 अंकीय यूनिकोड जारी किया गया है? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने भूमि विवाद को कम करने के लिए 16 अंकीय यूनिकोड जारी किया है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, विदेशी निवेश को आकर्षित करने के उद्देश्य से हाल ही में किस देश के द्वारा नई नागरिकता नीति लागू की गई है? तो संयुक्त अरब अमीरात द्वारा नई नागरिकता नीति लागू की गई है और इस तरह से ये नीति बनाया गया है ताकि विदेशी निवेश को आकर्षित किया जा सके। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 100 सालों में दुनिया के सबसे बड़े दानवीर कौन बने हैं? तो जमशेदजी टाटा दुनिया के सबसे बड़े दानवीर बने हैं 100 सालों में। तो ये 100 साल का डेटा है। वैसे अजीम प्रेमजी का नाम आता है तो कंफ्यूजिंग है ये, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर लिखा हुआ है एक सौ मतलब 100 सालों में दुनिया के सबसे बड़े दानवीर हैं जमशेदजी टाटा। नेक्स्ट, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा वर्ष 2020 का Hindi word of the year किसे घोषित किया गया है? तो आत्मनिर्भरता को Hindi word of the year घोषित किया गया 2020 का। अच्छा, कैम्ब्रिज के बारे में एक आता है, 2021 में कैम्ब्रिज ने कौन से वर्ड को दिया है? तो क्वारंटीन दिया है। नेक्स्ट, ये दृष्टि वाले टेस्ट सीरीज में था। Syed Mushtaq Ali T twenty trophy twenty twenty one का खिताब किस टीम ने जीता है? तो तमिलनाडु ने जीता, विकल्प ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2021 में महिला एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो नाओमी ओसाका ने महिला एकल वर्ग का खिताब जीत लिया, किस चीज़ में? ऑस्ट्रेलिया ओपन 2021 में। नेक्स्ट, वर्ष 2021 में दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो कर्नाटक में दूसरा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन किया जाना है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, भारत ने किस देश के साथ मिलकर एंटी टॉर्पीडो डिफेंस सिस्टम सादे पर कार्य करने का निर्णय लिया है? तो इजराइल के साथ काम करने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट, फरवरी 2021 में मुंबई तट पर भारतीय नौसेना में तीसरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी को शामिल किया गया है, तो आईएनएस करंज को शामिल किया गया है, विकल्प बीस का सही आंसर है। नेक्स्ट, किस प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक ने भारतीय सेना के उपयोग हेतु सोलर हीटेड टेंट का आविष्कार किया है? तो सोनम वांगचुक ने सोलर हीटेड टेंट का आविष्कार किया है, विकल्प डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, परावैज्ञानिक किरणों से मेट्रो कोच को सैनिटाइज करने वाली भारत की पहली मेट्रो सेवा बनी है, तो लखनऊ मेट्रो सेवा पहली ऐसी से, मेट्रो सेवा बन गई है जो परावैज्ञानिक किरणों के द्वारा मेट्रो कोच को सैनिटाइज करेगी, मतलब कर चुकी है। नेक्स्ट, फरवरी 2021 में माइकल सोमारे का निधन हो गया, वह किस देश के पहले प्रधानमंत्री थे? तो माइकल सोमाले सोमारे दरअसल पापुआ न्यू गिनी के प्रथम प्रधानमंत्री थे, फर्स्ट पीएम। जैसे हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हैं, उसी तरह से पापुआ न्यू गिनी के पहले प्रधानमंत्री माइकल सोमारे थे, और ये ऑस्ट्रेलिया के ऊपर मैप में दिख जाएगा पापुआ न्यू गिनी। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र की मानवाधिकार परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय बने हैं, तो अजय मल्होत्रा पहले भारतीय बन गए हैं। किस किस मामले में? मानवाधिकार परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में चुना चुने गए हैं ये, इसलिए अजय मल्होत्रा का नाम प्रासंगिक है अभी एग्जाम के लिए। नेक्स्ट, अच्छा, अजय माथुर के बारे में आया था, अजय माथुर को क्या नियुक्त किया गया? महानिदेशक किस चीज़ का? आईएसए का, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का। नेक्स्ट, सत्तासी वर्षों के बाद पहली बार फरवरी 2021 में आयोजित होने वाले किस क्रिकेट टूर्नामेंट की बीसीसीआई ने रद्द कर दिया है? अच्छा, किस टूर्ना क्रिकेट टूर्नामेंट को रद्द किया? तो रणजी ट्रॉफी को रद्द कर दिया फरवरी 2021 में। नेक्स्ट, किस संस्था के द्वारा 8 से 12 फरवरी 2021 के बीच वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2021 मनाया गया? तो आरबीआई के द्वारा, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने वित्तीय साक्षरता सप्ताह मनाया था 8 से 12 फरवरी के बीच में। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार किस राज्य में फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो कर्नाटक में फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की जाएगी, विकल्प बी डी इसका आंसर है। नेक्स्ट, किस भारतीय राजनेता को global energy and environmental leadership award से सम्मानित किया गया है? तो नरेंद्र मोदी को अवार्ड दिया गया है, उसका नाम क्या है? ये global energy and environmental leadership award. Next, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो जापान के प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण पुरस्कार सम्मानित किया गया है। और किस स्तर पर? तो लोक सेवा मामले के स्तर पर दिया गया पद्म विभूषण अवार्ड। नेक्स्ट, विश्व स्वास्थ्य संगठन की अगुवाई में कोवैक्स योजना के तहत मुफ्त कोविड टीके को प्राप्त करने वाला पहला देश बना है। तो घाना पहला ऐसा देश बना है जो मुफ्त टीका प्राप्त किया। नेक्स्ट, कोविड टीका। फरवरी 2021 में भारत का पहला जेंडर पार्क एवं म्यूजियम किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो पहला जेंडर पार्क एवं म्यूजियम केरल में स्थापित किया गया, विकल्प डी इसका सही आंसर है। अच्छा, केरल से याद आया, पहला डिजिटल विश्वविद्यालय भी केरल में ही स्थापित किया गया है। नेक्स्ट, आर्द्रभूमि के संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए भारत का पहला केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया है? तो चेन्नई में स्थापित किया जाएगा, ऐसा लिखा हुआ है। अच्छा, आर्द्रभूमि से याद आया, विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है, अभी आया था थोड़ा देर पहले। और पहला केंद्र जो भारत में पहला प्रबंधन और संरक्षण केंद्र बना है कहाँ? चेन्नई में। Next, one school one IAS योजना किस राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है? तो केरल राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है, विकल्प डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, जापान द्वारा दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर विकसित किया गया है जिसका नाम है, तो फुगाकू उसका नाम है। और दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है तो फुगाकू, और किसने विकसित किया? तो जापान ने विकसित किया है। नेक्स्ट, पुस्तक अनदर डोजन स्टोरीज किसके द्वारा लिखी गई है? तो सत्यजीत रे ने पुस्तक लिखी है जिसका नाम है अनदर डोजन स्टोरीज, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, कुछ और पुस्तक के, के बारे में चर्चा कर लेते हैं जिसकी जिसका नाम हमने पहले ही देख लिया है, जैसे advantage India the story of Indian tennis Anindya Dutta ने लिखा है, पिछले वीडियो में देखा, शायद इसी में था क्या। My experiment with silence Samir Soni ने लिखा है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, किस देश ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित पहल की शुरुआत की है? तो सऊदी अरब ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित पहल की शुरुआत की है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। <clears throat> नेक्स्ट, अच्छा इधर ही है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली अंतरिक्ष विज्ञान दूरबीन जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप विकसित किया है? तो नासा ने दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली अंतरिक्ष विज्ञान दूरबीन विकसित किया जिसका नाम है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप, तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, मित्रा स्कीम की शुरुआत किस क्षेत्र के लिए की गई है? तो टेक्सटाइल क्षेत्र के लिए शुरू की गई है, तो विकल्प सी इसका आंसर सही है। किस कंपनी का आईपीओ इनिशियल पब्लिक ऑफर जारी किया जाएगा? तो एलआईसी का आईपीओ जारी किया जाएगा, विकल्प बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, बजट में घोषित शहरी स्वच्छ भारत मिशन 2.0 की अवधि क्या है? तो 2021 से 2026 इसकी अवधि है। और जो ये वित्त आयोग ने जो सिफारिश दी है वो भी इक्कीस से छब्बीस के लिए दी है, तो याद रखना है। अच्छा, बजट से याद आया, ये इसमें कुछ कुछ पॉइंट अभी पहले हमने देखा था, जैसे इक्कीस बाईस की केंद्रीय बजट का कुल जो व्यय है वो चौंतीस लाख तिरासी हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ है, यानी thirty four lakh eighty three thousand two hundred thirty six crore rupees है इसका आकार कुल व्यय का। आत्मनिर्भर स्वास्थ्य स्वास्थ्य भारत योजना के तहत कितना जारी किया गया राशि? चौंसठ हज़ार एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपया। तो ये भी पॉइंट पहले क्वेश्चन में आ चुका है, तो मैंने यहाँ सिर्फ कलेक्ट किया। थैंक यू. नेक्स्ट पार्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।